jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। मां दुर्गा से आशीर्वाद लेने रांची के रातू किला पहुंचे सीएम हेमंत। विजयादशमी के मौके पर राजधानी रांची के रातू किला पहुंचे सीएम हेमंत सोरेन। बता दें, इस दौरान जहां मां दुर्गे से आशीर्वाद लेते हुए राज्य में सुख, समृद्धि और शांति की कामना की, वहीं विजयादशमी के मौके पर राज्यवासियों को शुभकामनाएं भी दी है। बता दें, शुक्रवार को रातू किला पहुंचे सीएम हेमंत सोरेन का स्वागत महाराजा पुत्री बड़मणि माथुरी मंजरी देवी, नितेश नाथ शाहदेव व अन्य ने किया। इस दौरान सीएम श्री सोरेन ने मां दुर्गा का दर्शन किए, पुजारी के मंत्रोच्चारण के बाद पुष्पांजलि भी अर्पित किए। चक्रवाती तूफान को लेकर येलो अलर्ट जारी। बंगाल की खाड़ी में एक बार फिर चक्रवात बन रहा है। बता दें, मौसम केंद्र के अनुसार 15 अक्टूबर को राज्य के मध्य तथा दक्षिणी हिस्सों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। वहीं 16 को राज्य के मध्य, उत्तर पूर्व तथा दक्षिणी भागों में कहीं हल्की से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। इस दौरान कहीं कहीं गर्जन और वज्रपात भी हो सकता है। बता दें, 17 अक्टूबर को राज्य में कहीं कहीं मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। वहीं 18 और 19 अक्टूबर को आकाश में बादल छाए रह सकते हैं। इस वर्ष राज्य में मानसून की स्थिति काफी बेहतर रही। गढ़वा के बभनी डैम में हादसा, चार युवकों की मौत। गढ़वा जिला अंतर्गत श्री बंशीधर नगर पंचायत क्षेत्र के वार्ड संख्या पाँच स्थित बभनी खाड़ डैम में मछली मारने उतरे नाबालिग समेत चार युवकों की मौत हो गई। चारों युवकों की मौत डैम के फाटक के नीचे फंसने से हो गई है। घटना की सूचना मिलने के बाद घटनास्थल पर पहुंचे अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी प्रमोद कुमार केसरी व थाना प्रभारी योगेंद्र कुमार ने डैम का फाटक खुलवाने के बाद डैम के फाटक में फंसे चारों युवकों को नहर के माध्यम से बाहर निकलवाया। बता दें, चारों युवकों को अनुमंडल सदर अस्पताल लाया गया, जहां चिकित्सक ने सभी को मृत घोषित कर दिया। गिरिडीह में हाथी का उत्पात, दो को मार डाला। गिरिडीह जिला अंतर्गत सरिया थाना क्षेत्र के अंबाडीह गांव में हाथियों के झुंड से बिछड़ा हाथी ने जमकर उत्पात मचाया। बता दें, झुंड से बिछड़ा हाथी गुरुवार की देर शाम अंबाडीह गांव में जा घुसा। इस दौरान अंबेडकर चौक स्थित दो व्यक्तियों को पटक पटक कर मार डाला। बता दें, मृतकों में रोहित दास 45 वर्ष, पिता स्वर्गीय घनश्याम दास तथा सिकंदर दास पिता स्वर्गीय बद्री दास शामिल हैं। इस घटना के बाद से ग्रामीणों में दहशत का माहौल फैला हुआ है।
गुमला में बिजली तार की चपेट में आने से दो की मौत, दस घायल। गुमला जिले में बिजली से बड़ा हादसा हुआ है। बता दें गुमला शहर के डूमर टोली मोहल्ला में झूलते बिजली तार की चपेट में आने से दो मजदूरों की मौत हो गई। मृतकों में बंगरू गांव के रोशन खड़िया व धोधरा गांव की अलका टोपो शामिल हैं, जबकि दस मजदूर घायल हैं। बता दें घायलों का इलाज गुमला सदर अस्पताल में चल रहा है। घटना के बाद अफरा तफरी मच गई। वहीं गुस्साए ग्रामीणों ने एन एच तेईस को जाम कर दिया है। घटना की जानकारी मिलते ही एसडीपीओ मनीष चंद्र व थानेदार मनोज कुमार घटनास्थल पर पहुंचे। बता दें घटना के संबंध में बताया गया कि गुमला के डूमर टोली मोहल्ला में घर ढलाई के लिए मजदूर द्वारा मिक्सर मशीन लगाया जा रहा था, तभी झूलते तार से मशीन सट गई। मेला घूमने गया था पूरा परिवार, दस लाख के गहने और कैश ले उड़ाए चोर। रांची के पुनदाग में घर में ताला लगाकर मेला घूमने जाना भारी पड़ गया है। बता दें गुरुवार की रात अमित कुमार चौधरी अपने माता पिता के साथ मेला घूमने निकले थे। रात डेढ़ बजे जब घर लौटे तो घर का मेन गेट खुला पाया। घर के अंदर का पूरा सामान इधर उधर बिखरा पड़ा था, अलमारी खुली थी। बता दें चोर अलमीरा में रखे दस लाख के गहने और सामान लेकर फरार हो गए। वहीं रात में ही गृहस्वामी अमित ने उसकी जानकारी पुनदाग ओपी पुलिस को दी है। मौके पर पहुंची पुलिस ने पूरे घर की छानबीन की। गृह स्वामी के बयान पर प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है। अमित चौधरी इंश्योरेंस कंपनी में काम करते थे। दुर्गा सोरेन सेना का गठन, सीता सोरेन की दो बेटियों की राजनीतिक में एंट्री। झारखंड में सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा की विधायक सीता सोरेन की बेटियां ने अपने दिवंगत पिता के नाम पर दुर्गा सोरेन सेना गठित की है। बता दें बिजनेस मैनेजमेंट और विधि की पढ़ाई कर चुकी राजश्री सोरेन और जयश्री सोरेन ने शुक्रवार को विजयदशमी के मौके पर इसकी घोषणा अपनी मां के धुरवा स्थित सरकारी आवास पर की। हालांकि इस आयोजन में सीता सोरेन शामिल नहीं हुई। पहले कहा जा रहा था कि झारखंड मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष शिबू सोरेन आएंगे, लेकिन बकौल राजश्री दादाजी ने आशीर्वाद दिया है। वे इस फैसले से बहुत खुश हैं और बीमार होने की वजह से नहीं आ सके। अफीम की खेती न करें, लाउडस्पीकर से की जा रही अपील। पोस्ता अफीम की खेती करने वालों के विरुद्ध कार्रवाई के लिए व्यापक रणनीति बनाई जा रही है। बता दें राजपुर वन विभाग एवं राजपुर पुलिस की संयुक्त टीम ने राजपुर वन क्षेत्र के केंदुआ, सहोर, लारा लोटूदाग सहित विभिन्न जंगली इलाकों में जन जागरूकता अभियान चलाया। इस दौरान गांव में घूम घूम कर वन विभाग की टीम ने लाउडस्पीकर लगाकर सभी ग्रामीणों को समझाया कि अफीम की खेती करने से आपको व आपके स्वास्थ्य पर क्या नुकसान हो सकता है। ग्रामीणों को अफीम की खेती नहीं करने की अपील की गई। बावजूद इसके खेती करने वालों को चिन्हित कर जेल भेजने जाने की भी बात कही गई है।
खाद्य पदार्थों में मिलावट को ले प्रशासन गंभीर। दशहरा और अन्य त्योहारों को देखते हुए खाद्य पदार्थों में मिलावट को ले प्रशासन सख्त है। बता दें, होटल और अन्य व्यावसायिक प्रतिष्ठानों में लगातार जांच की जा रही है। साथ ही खाद्य पदार्थों की बिक्री करने वालों को चेतावनी भी दी जा रही है। बुधवार को खूंटी में खाद्य पदार्थों की जांच की गई। त्यौहार सीजन में लोगों को शुद्ध खाद्य पदार्थ मिले, उनमें मिलावट नहीं हो, इसके लिए खूंटी जिला प्रशासन सचेत दिखा। इसी के तहत बुधवार को खाद्य सुरक्षा पदाधिकारी प्रकाश चंद्र गुगी की अगुवाई में होटल और मिठाई दुकानों में तेल, पनीर, खोआ आदि में मिलावट की जांच की गई है। नियुक्ति प्रक्रिया में बाधा, राज्य सरकार ने झारखंड उच्च न्यायालय को शपथ पत्र देकर किया आश्वस्त। राज्य सरकार ने उच्च न्यायालय को शपथ पत्र देकर आश्वस्त किया है कि शीघ्र ही विधि विज्ञान प्रयोगशाला को और सशक्त बनाया जाएगा। इस दिशा में कार्रवाई भी शुरू हो चुकी है और रिक्तियों के विरुद्ध नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की जानी है, लेकिन नियमावली अद्यतन नहीं होने के कारण इस प्रक्रिया में अड़ंग लग गया है। वैज्ञानिक सहायकों की नियुक्ति में हाल में सरकार के स्तर से किए गए बदलावों को शामिल करते हुए नियमावली तैयार की जानी है। इसके बाद बहाली की प्रक्रिया शुरू होगी। दरअसल झारखंड में कई प्रकार की नौकरियों के लिए नियुक्ति नियमावली के कारण ही अड़ंगा लग रहा है। महिलाओं ने खूब खेला सिंदूर खेला। नवरात्रि में नौ दिन तक मां दुर्गा की पूजा और भक्ति के बाद आखिर में दसवें दिन विजयादशमी मनाई जाती है। बता दें, धनबाद कोयलांचल में विजयादशमी मनाई जा रही है। साथ ही दुर्गोत्सव भी संपन्न हो गया। मां दुर्गा की पूजा के लिए शहर में जगह जगह बनाए गए पंडालों में स्थापित मां दुर्गा की प्रतिमा का विसर्जन किया गया। इस मौके पर सिंदूर खेला की रस्म अदाई हुई। महिलाओं ने एक दूसरे को सिंदूर लगाकर खूब सिंदूर खेला का खेल खेला। हालांकि यह क्षण थोड़ी देर के लिए बड़ा ही भावुक था। बता दें, मां दुर्गा की विदाई के समय महिलाओं ने आंख नम थे। बोकारो और पाकुड़ में सड़क दुर्घटना में दो लोगों की मौत। झारखंड के बोकारो और पाकुड़ जिला में दो अलग अलग सड़क दुर्घटना में दो लोगों की मौत हो गई। इस घटना के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। वहीं पुलिस दोनों शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। बता दें, बोकारो जिला अंतर्गत ललपनिया रामगढ़ मुख्य मार्ग स्थित तिलैया गांव के निकट सड़क दुर्घटना में एक युवक की मौत हो गई, जबकि दूसरा गंभीर रूप से घायल है। टाटा स्टील के वाइस प्रेसिडेंट चाणक्य चौधरी के अठासी वर्षीय पिता रमेश चंद्र चौधरी का शुक्रवार की सुबह निधन हो गया। कुछ दिनों से उनकी तबीयत खराब चल रही थी। इनके निधन पर टाटा स्टील के सीईओ सह एमडी टीवी नरेंद्र ने दुख जताते हुए इस दुख की घड़ी में परिवार के प्रति संवेदना प्रकट की है। बताया गया कि रमेश चंद्र चौधरी की तबीयत खराब होने पर इलाज के लिए उन्हें टाटा मेन हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया था। धन्यवाद।